लोग अपने सपनों को बहुत जल्दी पाना चाहते हैं बहुत बार देखाऊगा कि जब तक आप कोई मॉटिवेसनल वीडियो देखते हो तब तक आपमे जोश रहता है लेकिन जैसे ही काम करना या करना शुरू करते हो जोश पता नहीं कहां गाइब हो जाता है यह वीडियो थोड़ा लंबा है लेकिन अगर आपने इसमें बताया गया रहस्य जान लिया तो ना तो आपको किसी और मोटिवेशनल वीडियो किसी ग्यान की जरूरत पड़ेगी और ना ही ऐसा कोई लक्षे जो आज के बाद आप अपनी लाइक में प्राप नहीं कर सको लेकिन ये कैसे पोसिबल होगा इसके लिए आपको शांती से बेटके आँखे बंद करके इस वीडियो की पूरी बातों को जब तक समझ में ना आ जाए तब तक बार बार सुनकर अपनी थोड़्स में बिठा ल और खुद भगवान श्री कृष्ण ने गिता में कहा है कि कभी भी उस इंसान को सेक्रेट ग्यान जबरदस्ती नहीं देना चाहिए जो उसको लेना नहीं चाहता तो दोस्तों एक सवाल का जवाब दीजिए इस प्रत्वी के सबसे पहले और इस प्रत्वी के ही नहीं बलकि पूरे ब्रह्मांड के पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर के सबसे महान मौटिवेशनल स्पीकर का नाम क्या है जी हां बानसूरी बजाने वाले भगवान कृष्ण जिन्होंने आज की तारिक से ना जाने कितने ही यूगों पहले महाभारत के युद्ध के मैदान में एक ग्यान दिया था जो आज 21 सदी की दुनिया पर आज के लोगों की लाइफ इस्टाइल पर भी एकदम सही बेढ़ता है और यह जान करके बड़े बड़े लोग और रिसर्च करने वाले हैरान हो जाते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है उस महाभारत के युद्ध के मैदान में दिये ग्यान को पढ़कर अलबर्ट एंस्टाइन, महत्मा गांधी, स्वामी विवेकानन्द, एनी विसेंट, सुनिता विलियम्स जैसे ओर ना जाने कितने लोगों ने भी अपना जीवन बदल लिया अगर आप यह सोचेंगे कि भागवत गीता में सिर्फ यह लिखा है कि भगवान की पूजा कैसे करते हैं तो आप गलत हैं क्योंकि भागवत गीता सिर्फ एक किताब या धार्मिक गरंथ नहीं है बलकि इसमें वो नौलेज है जो इस प्रत्वी पर जितने भी लोग जन्म लेकर आते हैं उनको यह सिखाता है कि इस दुनिया में सपने पूरे कैसे किये जाते हैं पर्सनलिटी कैसे बनाते हैं पोजिटिव एनरजी कहां से लाते हैं खुशी क्या होती है कितनी भी बड़ी प्रोब्लम का सॉलूशन कैसे ढूंडते हैं डिसीजन कैसे लिया जाता है किसी भी ब्रेक अप के सदमे से बाहर कैसे निकलते हैं Emotionally Stable कैसे होते हैं किसी भी बिजनिस को Successful कैसे बनाते हैं मेहनत कैसे की जाती है हम क्या है और कौन है जिन्दगी जीने का सही तरीका क्या है मरने के बाद हमारे साथ क्या होता है ये ब्रहमांड कैसे बना क्या भगवान है और अगर है तो कहां है क्या आप भी पुनर जन्म लेंगे ये लाइफ रियल है या एक इल्यूजन या एक सपना दोस्तों इस भागवत गीता के ग्यानने ही एक दुखी और हारे हुए धनुष नीचे गिरा देने वाले अरजुन को महाबारत के महान युद्ध का सरोस्रेष्ट युद्धा और विजेता बना दिया अगर आप भी अपनी जिन्दगी में किसी मकसद को लेकर आगे बढ़ रहे हो तो मेरा यकीन मानो कि आप भी अपनी जिन्दगी की समस्याओं के जंग के मेदान के अरजुन हो और इसलिए उस गीता ग्यान को जानना आपकी चोईश नहीं बलकि आपका अधिकार है इस गीता ग्यान को समझ कर आपको एक बात का जरूर एहसास होगा कि ये असली नौलिज में पहले क्यों नहीं आसिल कर पाया तो ऐसा क्या है आकिर भागवत गीता में और इसका मतलब क्या है भागवत का मतलब है भगवान और गीता का मतलब है गीत यानि कि ऐसा गीत जो भगवान ने खुद अपने मुह से गाया हो भागवद गीता संस्कृत में लिखी गई है लेकिन इसका ट्रांसलेशन आपको बहुत जगह पर हिंदी, इंगलिश और अलग-अलग भाशाओं में मिल जाएगा वैसे तो भागवद गीता को जितना समझोगे उतना ही कम है लेकिन फिर भी इस वीडियो में मैंने गीता के पूरे 18 अध्याए 700 शलोक पढ़कर उनको आज की जनरेशन के हिसाब से स्टुडेंट के हिसाब से, बिजनिसमेन के हिसाब से अपने करियर में, अपनी लाइफ में, अपनी रिलेशन्सिप में और अपनी प्रॉब्लम्स में कैसे यूज करते हैं, वह है बताया है दोस्तों मैं यहाँ पर पूरे 18 चेप्टर कवर करूँगा और कोई भी चेप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको यह बताऊंगा कि उसमें आप क्या सीखने वाले हो फिर उस चेप्टर को शौट में समझाऊंगा और उसके बाद उससे सीखने वाली चीजों को डिटेल में समझाऊंगा अगर आपको यह जानना है कि आखिर भगवान को खुद ग्यान देने की जरुरत क्यों पड़ी ये पांडव और कोरव कौन थे और इस महाभारत के युद्ध की शुरुवात कैसे हुई तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं मैं उसका भी वीडियो आपको अलग से दे दूँगा तो चलो अब मैं आपको सीधा ले चलता हूँ कुरुक्षित्र के युद्ध के मैदान में जहां पर पांडव और कौरव युद्ध करने के लिए आमने सामने खड़े हैं भागवत गीता अध्याई एक सेना का निरिक्षन दोस्तों गीता के पहले अध्याई से आपको यह सीखने को मिलेगा कि यह सी कौन सी सबसे पहली चीज है जो आपको लाइफ में आगे बढ़ने से रोकती है बले ही आप में बहुत नौलेज हो आप में बहुत काबिलियत हो लेकिन उस एक चीज की वज़े से आप सही डिसिजन नहीं ले पाते और अपना काम नहीं कर पाते हैं इसके साथ साथ सपने से हकीकत में इनसान कैसे बदल जाता है वहें भी हम जानेंगे कौर्वों में दुर्योधन बहुत खुश हो रहा था उसके पास बहुत बड़ी सेना थी भिस्म पिता में थे गुरू द्रोनाचारिय और गुरू क्रपाचारिय जैसे बड़े बड़े योद्धा थे पांडवों की सेना में अरजुन, भीम सहीद, पांचो पांडव, भगवान कृष्ण, अभिमन्यू, द्रोपती के पांचो पुत्रादी थे अब यह युद्ध पूरी तरह से पारिवारिक युद्ध ही था, पांडवों और कौरवों के लिए गुरू द्रोनाचारिय और क्रपाचारिय दोनों एक ही थे, दादा भिश्म भी एक ही थे, साथी साथ पांडव और कौरव दोनों खुद भी चचेरे भाई थे, लेकिन हर क कोई जीतने के इरादे से आ रखा था रण भूमी में जब जोर से युद्ध की गोशना के लिए संकनाद हुआ तो अर्जुन ने अपने सार्थी भगवान कृष्ण से कहा कि हे कृष्ण मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच में एक बार ले जाकर के खड़ा कर दो ताकि मैं य पूरु दोनाचारिया ने ही अर्जुन को तीर चलाना भी सिखाया था अर्जुन ने युद्ध के मेदान में जिदर भी देखा वहां दोनों तरफी सिर्फ परिवार वाले नजर आ रहे थे ये देखकर अर्जुन बहुत धुखी हो गए और कृष्ण से बोले यहां तो हर अर्जुन पूरे दुखी होकर और खुद को कोस्ते हुए अपने धनुष्ट को छोड़ कर रत में वापस जाकर बैट गए दोस्तों गीता के इस फर्ष्ट सेप्टर से हमें यह सीखने को मिलता है कि वास्तविक्ता सोच से अलग होती है हमें नहीं पता होता है कि जब हम कोई काम करने का इरादा लेकर जा रहे होते हैं तो वहां पर क्या हो सकता है जब हम किसी बूरी चीज का सामना करते हैं तो हम सहीम खो बेटते हैं और घबरा जाते हैं और घबरा जाने के बाद हम हमारा ही असली रूप भूल जाते हैं भले ही अरजुन युद्ध कला में मास्टर थे और भले ही वो युद्ध करने के लिए मैदान में धनों सुटा कर चले आए लेकिन युद्ध सिर्फ अतियारों के चलाना जाने से नहीं होता उसके लिए इरादे भी चाहिए होते हैं इमोसिनल स्टेबिलीटी चाहिए होती है मैदान में आकर अरजुन को अपनी ड्यूटी से ज़्यादा फैमली और गुरूओं से मोह हो गया और उससे फिर वो दुखी हो गए वो युद्ध करने का डिसीजन नहीं ले पाए इससे यह भी सीखने को मिलता है कि जिन्दगी में हमें हमारा कर्म करने से सबसे पहले रोकने वाला कोई होता है तो वो है हमारा मोह यानि कि अटेच्मेंट आप सुबह जल्दी उट सकते हो लेकिन आपको नींद और आलस्य का मोह होता है अरजुन एक शत्रिय थे और युद्ध करना ही उनका काम था और वो युद्ध करने में बहुत अच्छी तरह से ट्रेंड भी थे लेकिन वो अटेच्मेंट में आकर अपना कर्म भूल गए इसलिए अगर लाइफ में आपको चुनोतियों से लड़ना है तो आपको अपने अटेच्मेंट को सेक्रिफाइस करना आना चाहिए दोस्तो इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हो मानलो आप किसी से बहुत प्रेम करते हो लेकिन वह मनुष से आपकी प्रेम की कद्र नहीं करते हो ऐसे में आपको उसका प्रेम पाने का मोह नहीं होना चीए क्योंकि attachment किसी भी तरका हो जब तक वो है आप अपनी life के अर्जु नहीं बन पाओगे दोस्तों गीता के दूसरे अध्याय से हमें emotional stability, आत्मा, मृत्यू, फुनर जन्म, decision making के बारे में सीखने को मिलता है और गुसे का सबसे बड़ा region और उसका solution क्या है कैसे आप किसी भी condition में खुस रह सकते हो और महनत कैसे करते हैं, यह भी आपको सीखने को मिलेगा जब अर्जुन ने युद्ध करने से मना कर दिया तब सार्थी स्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि अर्जुन, यह तुम्हें अचानक से क्या हो गया? जिस तरह की कमजोर बाते तुम बोल रहे हो वो तुम जैसे महान युद्धा के मुँसे बिलकुल अच्छी नहीं लगती इसलिए अपने इस मन की कमजोरी को छोड़ कर युद्ध के लिए वापस खड़े हो जाँ अर्जुन बोले कि मैं किस तरह से अपने ही गुरू जी दुरोना चारी है वो दादा जी भिस्म पिता मैं को मारने के लिए अपना धनुश चला सकता हूँ क्योंकि ये तो मेरे लिए हमेशा से ही भगवान की तरह रहे है इस युद्ध को करने से अच्छा है कि मैं बिखारी बन जाऊ क्योंकि अपनों को ही मारूंगा तो जीत में भी मेरी हार ही है मैं सही और गलत को नहीं समझ पा रहा इसलिए मेरा मार्गदशन करो क्रिष्ण श्री क्रिष्ण मुस्करा कर अरजुन को देखने लगे भले कोई इंसान उनसे कुछ मांगे और वो देही न ऐसा भी कभी हो सकता है क्या यहीं से शुरू होता है भागवत गीता का वो ग्यान जो आपको भी अर्जुन बनकर ध्यान से सुनना और समझना चाहिए श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन ये तुझे अचानक से क्या हो गया तुझ जैसे इंसान को किसी दूसरे की मृत्यू को लेकर नहीं डरना चाहिए और वैसे भी तुझे क्या लग रहा है ये लोग तेरे मारने से मर जाएंगे और तु ही इनको मारेगा इन सब लोगों का और तुम्हारा भी पिछला जनम भी था और अगला जनम भी होगा इसलिए जैसा तुम सोचकर धुखी हो रहे हो वह ग्यान तुमारा अधूरा है और रही बात इनकी मृत्यू का तुझे पाप लगनेगी तो ये समझ ले इनको मारने वाला तू नहीं बलकि मैं हूँ तू तो इनकी मौत का सिर्फ एक कारण है और ये लोग मरने के बाद भी मेरे ही पास आएंगे क्योंकि ये लोग शरीर नहीं है बलकि आत्मा है और आत्मा को किसी भी तरह से नष्ट नहीं किया जा सकता आत्मा तो अगले जनम के लिए इस शरीर को उसी तरह से छोड़ देती है जिस प्रकार से तुम अपने पुराने कपड़े बदल कर नए पहनते हो हे अर्जुन जनम देने वाला और मारने वाला मैं ही हूँ और ये बता क्या तु किसी मरे हुए इंसान को जिन्दा कर सकता है अगर तु मरे हुए को जीवन नहीं दे सकता तो जीवित को भी नहीं मार सकता क्योंकि जीवन देने वाला भी मैं हूँ और मारने वाला भी मैं हूँ और इनकी मौथ मैंने तेरे ही हातों लिखी है और अरजुन, अगर तुझे ऐसा लगता है कि آत्मा भी मरती है तो ये जान ले कि آत्मा जेसे जन्म लेकर मरती है वैसे ही मरने के बाद प्रकर्ती का चक्र पूरा करने के लिए उसको फिर से जन्म लेना पड़ेगा इस प्रकार से भी आत्मा नश्ट नहीं हुई और जब प्रकर्ती ऐसे ही चलती है तो भला तु इसका जिम्मेदार कैसे हुआ अरजुन जिस क्षत्रिय को जीवन में युद्ध करने का आउसर प्राप्त होता है वो ना केवल भागेशाली है बलकि उसका तो धर्म और कर्म ही युद्ध करना है और अगर तुने ये युद्ध नहीं किया तो इसका मतलब यह होगा कि तुने अपना धर्म और कर्म अच्छी तरह से नहीं निबाया और इसलिए तेरे नाम के साथ कलंग जुड़ जाएगा और तेरे जैसे अरजुन के लिए तो कलंग उसकी मौत से भी बढ़ा है जो लोग तुझे बहुत सम्मान दिया करते थे वही लोग तेरी बहुत बुराईयां करेंगे तेरी वीरता पर सवाल उठाएंगे इसलिए अरजुन तु सुख दुख हार जीत और फाइदे नुकसान को छोड़ कर अपने विचारों को इस्थिर कर और युद्ध के लिए धनोश उठा जिससे या तो तु युद्ध में मारा जाकर मेरी ही शरण में आएगा या फिर विजेता बनकर धर्ती पर ही सुख भोगेगा हे अरजुन तुमने आज तक जितना भी सीखा है वो मेरे इस ग्यान के आगे बहुत छोटा है तुम काम करने के पहले ही उसके परिणाम के बारे में सोच लेते हो जबकि तुमें यह जान लेना चाहिए कि फल देने वाला मैं हूँ और कर्म करने वाले हो तुम तुम अपना काम करो मैं अवश्य अपना काम करूँगा इस बात पर अर्जुन ने श्री कृष्ण से सवाल किया कि आपने मुझे अपने विचारों को इस्थिर यानि कि अपने इमोशन से और थोट को कंट्रोल करने को कहा है तो ये मैं कैसे करूँ इस पर श्री कृष्ण बोले कि जो व्यक्ति अपने मन की सभी इच्छाओं और अपने सभी कर्मों के फल के बारे में सोचना बंद कर देता है वही इस्थिर बुद्धी कहलाता है ऐसे व्यक्ति को ना तो खुद के साथ बुरा होने से दुख होता है और नाहीं किसी अच्छे काम में खुशी होती है जिसके मन से हर प्रकार का डर, भावना और क्रोध नस्ठ हो गया है जो सुब असुब के चक्कर से बाहर निकल गया है जो इस प्रकार से अपनी इच्छाओं को वस में कर लेता है जैसे कोई कच्छुआ खुद को खुद में ही समेट लेता है उस मनुश्य की बुद्धी इस्तिर हो जाती है क्योंकि अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते रहने से हमें वो इच्छाओं अच्छी लगने लगती है इच्छाएं अच्छी लगने लगती है तो फिर उन इच्छाओं को पूरा करने का मन करता है जब उन इच्छाओं को पूरा करने में कोई रुकाउट आती है तो फिर हमें गुसा आता है और गुसा आने से इंसान पागल हो जाता है और फिर वो अपना कर्म और धर्म भूल कर खुद ही अपनी स्थिती से नीचे गिर जाता है परन्तु अगर कोई अपनी इच्छाओं को वश्मे करके उनका गुलाम नहीं होता तो उसका अंतरमन शुद्ध रहता है और उसके दुख का अंत हो जाता है और जब उसके सब धुख ही समाप्त हो जाते है तो उसकी बुद्धी इस्तिर हो जाती है परन्तु जिसकी इच्छाओं और कामनाए उसके मन से नहीं जाती है वो मनुष्य कभी शांती नहीं पाता और जब शांती ही नहीं पाएगा तो वो खुश कैसे रहेगा बला उसकी हालत तो उस नाव की तरह होती है जिसको उसकी इच्छाओं की हवा किसी भी दिशा में वहा करके ले जा सकती है इस्तिर बुद्धी वाला प्राणी तो उस समुद्र की तरह है जिसमें चाहि कितनी ही नदियां आके मिले फिर भी उसको कोई फरक नहीं पड़ता और इसी तरह का इस्तिर बुद्धी वाला प्राणी मृत्यू के बाद मेरी ही शरण में आता है दोस्तो अब आते हैं इस चेप्टर के मीनिंग पर आप मैंसे बहुत सारे लोग होंगे जो अपने प्रियजनों को खो देते हैं और आज तक आप लोगों मेंसे जिसने भी अपने प्रियजन को मर्त्यू के द्वारा इस संसार से नहीं खोया है उसको भी यह जान लेना चाहिए कि उनकी जिन्दगी में भी उनके किसी सबसे प्रिये यहां तक कि खुद की भी मौत एक दिन जरूर होगी लेकिन इससे उदास होने की कोई बात नहीं है क्योंकि खुद भगवान नहीं कहा है कि हम अपने जन्म से पहले वी इस दुनिया में नहीं थे और मौत के बाद भी नहीं रहेंगे लेकिन उस समय हम किसी ना किसी रूप में इस ब्रह्मान में जरूर रहेंगे और इसलिए हमें मौत से नहीं डरना चीए क्योंकि या तो हमारा पुनर जन्म होगा या फिर हम परमात्मा में हमेशा के लिए मिल जाएंगे और जब सब लोग आखिर में एक ही जगह मिल जाएंगे तो फिर क्या भाव कोना और यही प्रकर्ती का नियम भी है और हम कोई शरीड नहीं है जो हमें डरने की जरूरत है हम आत्मा है और उसी का अंश है जिसको हम भगवान कहते है और अगर हमें बनाने वाला भगवान है तो फिर हमें उससे ही मिलने का प्रयत्न करना चाहिए यह दुनिया तो मात्र उस इश्वर का एक माया जाल है अब दोस्तों अरजुन डिसीजन नहीं ले पा रहे थे जब भी हम कोई डिसीजन लेते हैं तो एक तरफ हमारा अटेज्मेंट होता है और दूसरी तरफ वो होता है जो हमें करना चाहिए और इसी मोह के चक्कर में हम वो नहीं कर पाते जो हमारा रियल काम होता है और जो हमें लाइफ में सपलता के रास्ते पर आगे ले जाता है उधारन के लिए अगर आपको घर से दूर पढ़ाई करने के लिए या सपने पूरे करने के लिए घर से दूर जाना पड़ रहा है तो आपको अपने परिवार का मोह छोड़ना पड़ेगा इसी तरह से आपको हर डिसीजन में यह देखना है कि आपकी लायग में मोह कौन कौन से है और आपके कर्टवे के लिए जरूरी क्या है इसके बाद बात करते हैं कि हमारी problem अका सबसे बड़ा कारण क्या है और उनका सबसे बड़ा solution भी क्या है दोस्तो हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है हमारा अपनी इच्छाओं के बारे में सोचना जब हम अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते हैं तो समय बीतने के बाद हम उनको पूरा करने की भी कोशिश करते हैं और जब वो कोशिशे नाकाम हो जाती है तो हमारे अंदर घुस्सा पैदा हो जाता है और गुसा ऐसी चीज है जिसको अगर किसी ने शरीर छोड़ने के पहले नहीं छोड़ा तो कभी आप अपने जीते जी खुश नहीं रह पाओगे आप हमेशा अपने आपको समस्याओं से गिरा हुआ ही पाओगे क्योंकि ये दुनिया तो सिर्फ आपका ही रिफ्लेक्शन है अब आप यहे भी बोलोगे कि अगर जिन्दगी में कोई इच्छा ही नहीं रखेंगे तो सक्सेस कैसे हासिल होगी नाम कैसे कमाएंगे तो दोस्तों इसके बारे में भगवान कृष्ण ने कहा है कि सबसे पहले आप अपने करम को पहचानी यानि कि आपके लिए ऐसा क्या करना जरूरी है जो आपको अपना लक्षे प्राप्त करवाएगा और उसके बाद सफल होने की उमीद या ऐसफल होने का डर मन में पैदा किये बिना अपने काम को ऐसे करें जैसे वो काम आप नहीं बलके खुद भगवान कर रहे हैं और इस तरह से आपकी हिम्मत कभी नहीं तूटेगी क्योंकि आपको यह लगेगा कि यह काम मैं नहीं बलके महनत भगवान कर रहे हैं और इस तरह से आपकी हिम्मत कभी नहीं तूटेगी क्योंकि आपको यह लगेगा ही नहीं कि आप मेहनत कर रहे हो दोस्तों अब गीता के थर्ड चेप्टर में हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी दो चीजे हैं जो आपको इस दुनिया में कुछ भी हासिल करके दे सकती है अर्जुन बोले हे क्रिश्न आपकी बाते सुनके ऐसा लग रहा है कि जैसे ग्यान कर्म से ज़्यादा सही है लेकिन आप तो मुझे सन्यासी बनने की जगह युद्ध करने के लिए बोल रहे हो तो आप ये बताईए कि मैं ग्यान का रास्ता अपना कर सन्यासी बनू या कर्म का रास्ता अपना कर युद्ध लडू सुनकर क्रिश्न बोले इस संसार में मैंने खुदने ही दो तरह की योग बनाये है योग मतलब ऐसा रास्ता जिससे हम अपना जीवन सफल बनाते हैं उनमें से एक है ग्यान योग और दूसरा है कर्म योग और अरजुन तुम एक मनुष्य हो तुम चाहा करके भी अपने शरीर के कर्मों को पूरी तरह से नहीं छोड़ सकते उधारन के लिए तुमें हर पल सांस तो लेना ही पड़ेगा अगर पेट है तो खाना तो पड़ेगा ही और अगर तुम इन सब को किसी भी शक्ती से रोकना भी चाहोगे तो क्या निश्चित है कि तुम अपनी इच्छाओं के बारे में नहीं सोचोगे कहने का मतलब है तुम से जाने अंजाने में कर्म तो हो ही जाएगा क्योंकि तुम मनुश्य हो और तुम तो वैसे क्षत्रिय हो तो तुम अपने धर्म से भी बंदे हो इसलिए तुमारे लिए सन्यास के रास्ते की जगए कर्म का रास्ता ज्यादा सही है मतलब ग्यान योग या सांखे योग की जगे कर्म योग जादा सही है इसलिए तुम यहे सोचकर की यहे काम तुम नहीं कर रहे हो बलकि प्रकरती का गुलाम होकर तुमहारा शरीर कर रहा है फल्की इच्छा किए बिना अपना कर्म योग करो क्योंकि अगर तुम अपने आफ को खुद के कर्म का करता यानि करने वाला नहीं मानोगे तो मैं तुम्हारा करता बनूँगा तो तुम्हें बिना मांगे ही वो सब सुविधाएं, सुक और राज्य दे दूँगा जिसकी तुम्हें शरुरत होगी बिना मेहनत किये ही सुक सुईधाओं और राज्य का भोग किया तो तुम एक चोर कहलाओगे और तुम कभी परमात्मा यानिके मुझसे नहीं मिल पाओगे जिस तरह से महान लोग खाने के लिए नहीं बलकि जीने के लिए खाते हैं उसी तरह से तुम भी परिणाम के लिए नहीं बलकि कल्यान के लिए युद्ध करो हे अरजुन तुम मनुष्यों में सबसे बड़े हो इसलिए जैसा तुम करोगे ठीक वैसा ही तुमारी संतान या आने वाली दुनिया करेगग अरजुन अब तुम मुझको ही देख ले मैं तो भगवान हूँ मुझे भला किसी काम को करने की जरूत क्या है पर मैं इसलिए अपना कर्म करता हूँ क्योंकि मनुष्य की आत्मा मेरा ही छोटा सांस है और जैसा मैं करूंगा वैसा ही फिर मनुष्य करेगा और इस तरह से तो पूरी शर्ष्टी ही नस्टो जाएगी कोई अगर तुमारा साथ भी ना दे या तुमारी आलोचना भी करे तो तुम उनको बिना कुछ कहे सिर्फ अपना कर्म करते जाओ और ऐसा करने पर वह मनुष्य भी कुछ समय बात तुमारे जैसा ही करने लग जाएगा जो व्यक्ति है सोचता है कि वह कर्म खुद करता है उससे बड़ा मुर्ख और धुखी इस दुनिया में और कोई नहीं है और ग्यानी लोगों के दौरा ऐसे मुर्खों को कभी नहीं छड़ा जाना चाहिए इसलिए अरजुन तू भी अपने आपको इस कर्म के बंदन में ना बांद कर बिना किसी आशा के दया के और पच्चतावे के अपना युद्ध कर अरजुन खुद का धर्म और कर्म दूसरों के धर्म और कर्म से ज़्यादा अच्छा समझा जाना चाहिए बले ही हमारे खुद के धर्म में और कर्म के पालन करने में कोई कमी रह जाए अरजुन ने फिर सवाल किया कि अगर मनुस्य उसी परमात्मा का अंश है तो उससे गलतियां क्यों हो जाती है और वो बुरे काम क्यों करता है भगवान श्री कृष्ण बोले कि मनुष्य शरीर भोग विलास करना चाहता है क्योंकि उसकी प्रकरती वैसी ही है इसलिए अगर उसकी इच्छा पूरी नहीं होती तो उसको क्रोध आता है और जिस तरह धुहें की वज़े से आग दिखाई नहीं देती उसी तरह से काम और क्रोध की वज़े से मनुष्यों को अपना धर्म, कर्म और परमात्मा दिखाई नहीं देते और इसी वज़े से क्रोध और कामनाओं में आकर मनुष्य अपनी इंद्रियों और मन पर नियंतरन खो देता है और ना चाहते हुए भी बुरे काम और गलतियां कर बेटता है अर्जुन तू हमेशा याद रखना इस शरीर से ज़्यादा शक्ति-षाली है इसकी इंद्रियां इंद्रियों से ज़्यादा शक्ति शाली है मन मन से शक्ति शाली है भुद्धी और भुद्धी से ज़्यादा शक्ति शाली हो तुम यानि कि तुम आत्मा इसलिए अरजुन तु अपनी आत्मा से अपनी भुद्धी को वश्मे कर बुद्धी मन को वश्म करेगी मन इंद्रियों को वश्म करेगा और इंद्रियां शरीर को यानि कि तुम्हारे बुरे करमों को दोस्तो अब श्रीक कृष्ण की कही गई बातों को हम आज की लाइफ के हिसाब से समझते हैं देखो इस दुनिया में result दो ही चीजों से आते हैं ग्यान और कर्म means knowledge और action लेकिन दोनों अलग अलग है आज की दुनिया में हम दोनों चीजों को आपस में relate करके देखेंगे हमारी लिए knowledge भी उतना ही ज़रूरी है जितना action knowledge का मतलब यह है नहीं है कि आप सिर्फ एकजाम पास करने के लिए syllabus को रटते हो बलकि knowledge का मतलब यह है कि आप सबसे पहले यह जानो कि आपके goals क्या है आपकी capabilities और आपके issues क्या क्या है और इन सब को मिला कर goals तक पहुँचने की आपकी planning क्या है यह है आपका knowledge यानि की ज्यान योग इसके अलावा आपको एक और चीज जाननी चाहिए कि मेरे भाई आप शरीर नहीं हो आप एक आत्मा हो आपकी आत्मा यानि आप खुद अपने emotions अपनी thoughts और अपनी activities से बहुत उपर हो और अगर आप ऐसा सोचोगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आप 99% नहीं बलकि 100% अपनी problem से उपर उठ जाओगे इसके बाद इस chapter में दूसरा रास्ता बताया गया है कर्म योग यानि कि आपके शरीर के actions actions के लिए भगवान ने ये बोला है कि हमें कभी यह नहीं सोचना चाहिए कि काम हम कर रहे हैं और जब हम ये सोचेंगे कि काम नहीं कर रहे तब इसके दो फाइदे होंगे एक तो ये कि आप अपनी महनत के result को लेकर tension में नहीं रहो और दूसरा ये कि आप emotionally stable होकर अपनी best महनत कर पाओ इसके साथ साथ आपको कभी भी अपने बुरे या अच्छे result को खुद पर लेकर दुख नहीं करना चाहिए क्योंकि स्री कृष्ण की बातों के अनुसार मनुस्य को सिर्फ कर्म करने का अधिकार दिया हुआ इसके अलावा आप अपनी किसी भी बुरी आदत से कैसे छुट करा पाएं इसको बहुती आशान सब्दों में बताया गया है कि आप अपने आपको उस परमात्मा का ही छोटा सा रूप यानि की आत्मा समझो और आत्मा के ध्यान से अपने ब्रेन को और ब्रेन से अपने मन को काबू में करोगे और इसके बाद में आपका मन अपने आप आपके सभी फिजिकल सेंसिज यानि की इंद्रियों को काबू में कर लेगा और जब आपकी इंद्रियां आपके काबू में हो जाएगी तब भूरी आदत छोड़ना तो क्या कुछ भी मुश्किल नहीं है भागवत गीता अध्याय चार दिव्य ग्यान गीता के चोथे अध्याय से हम जानेंगे कि भगवान कब और किस रूप में धर्ती पर आते हैं भगवान को कैसे प्राप्त किया जाता है गुरू से ग्यान कैसे लिया जाता है ग्यान लेना क्यों जरूरी है श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन जो महान गीता ग्यान में तुझे बता रहा हूँ वो मैंने बहुत पहले ही इसी प्रत्विवर बताया था लेकिन समय के साथ वो लुप्त हो गया इस पर अर्जुन बोले कि हे कृष्ण आप तो भी वर्तमान काल में हो तो आप बहुत पहले के समय में ऐसा कैसे कर सकते हो श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन तुझे नहीं पता कि तेरे और मेरे कितने जनम हो चुके है जब जब इस संसार में धर्म का नाश होता है तब तब मैं अधर्म का नाश करने इस धर्ती पर मानव रूप में आता हूँ और कर्म करके अपना शरीर यहीं छोड़कर वापस चला जाता हूँ जिस तरह से कोई शिश्य मुझे बहुत प्रेम करता है उसी प्रकार से मैं भी अपने शिश्यों से बहुत प्रेम करता हूँ मैंने भले ही इस संसार को बनाया है लेकिन मैं फिर भी यह नहीं सोचता कि यह मैंने बनाया है इसलिए मनुश्य को भी करम करते समय यह नहीं सोचना चाहिए कि मैं कर रहा हूँ जो मनुश्य किसी भी करम के फल और सुक दुख से परे होकर कर्म करता है, वही सबसे अच्छा है। जिसको अपने शरीर पर कोई घमंड नहीं होता, उसको वश में रखता है, वही मनुश्यों में सबसे उचा है। और अरजुन जो मनुश्य इस धर्ती में खुश नहीं रह प जिससे बड़े बड़े पापी भी मेरी शरण में आ जाते हैं जिस तरह से आग सूखी लकडियों को जला देती है उसी तरह से गुरु से सीखा हुआ ज्यान भी हर अज्यान को मिटा देता है हमेशा कर्म करने वाला और हमेशा मुझ में शरण रखने वाला ही मुझको प्राप्त कर पाता है इसलिए जिसने भी कर्म योग से सभी कर्मों को और खुद को एकरता मानते हुए परमात्मा को अरपन कर दिये हैं ऐसे मनुष्य को उसके कर्म कभी नहीं बांदेते इसलिए अर्जुन तू भी मेरे इस दिये हुए ग्यान से यह समझ कि कर्म तू नहीं बलकि मैं कर रहा हूँ दोस्तो इस चोथे चेप्टर में यह साफ का आ गया है कि जब भी धर्ती पर मानवता का नाश होता है और निगेटिव एनरजी लोगों में ज़्यादा होती है तब तब भगवान किसी भी रूप में आकर धर्म को फिर से इस्तापित करते है इसमें यह भी बताया गया है कि अगर किसी से आपको कुछ सीखना है तो सबसे पहले आपके मन में उसके प्रती रेस्पेक्ट होनी चाहिए कोई लालच नहीं होना चाहिए और बुरी भावना भी नहीं होनी चाहिए और ये नौलिज लेना और सीखना हमारे लिए जरूरी क्यों है क्योंकि हम चाहें किसी भी फिल्ड में हो ओव्यस सी बात है कि हमें उस फिल्ड के गुरूं से ग्यान तो लेना ही पड़ेगा और ग्यान ऐसा तरीका है जो इस लाइफ में आपके टार्गेट से और उस लाइफ में आपके परमात्मा से मिला सकता है भागवत गीता अध्याई पांच कर्म सन्यास योग भागवत गीता के पांचवे चैप्टर में हम जानेंगे कि अपने गोल्स को कैसे प्रात्त किया जाता है और किस तरह से हमारा शरीर हम को आलस में बांधने की कोशिश करता है अर्जुन बोले हे श्री कृष्ण मैं अभी भी यह नहीं समझपा रहा हूँ कि मेरे लिए कर्म ज्यादा अच्छा है या कर्मों से सन्यास श्री कृष्ण बोले देखो अर्जुन बले ही सन्यास और कर्म दो अलग अलग रास्ते हों लेकिन दोनों के मन्जिल एक ही है और वो है भगवान जो व्यक्ति अपने मन को भठकने नहीं देता जो कर्म करके भी यह समझता है कि कर्म उसने नहीं बलकि परमात्मा ने किया है और जो सभी जीव जन्तूओं को उसी परमात्मा का हिस्सा मानता है वह मनुष्य मरने के बाद परमात्मा में ही मिल जाता है महान पुरुष अपना हर काम खुद के विचारों को साफ करने और दूसरों का कल्यान करने के लिए ही करते हैं परमात्मा कभी भी मनुश्यों को बुरा काम करने के लिए नहीं उकसाता बलकि लोग खुद ही अपने क्रोध और मोह में आकर बुरे कर्मों के साथ-साथ उनके फलों का भी निर्मान करते हैं मैं तो बस उनका फल उनी को वापस देता हूँ इस शरीर को चाहे कितना ही सुख दे दो उसकी इच्छाएं तब भी पूरी नहीं होती इसलिए अर्जुन तेरे जैसे बुद्धिमान व्यक्ति को शरीर की इच्छाओं में मन नहीं लगाना चाहिए इस संसार का असली योगी तो वो है जिसने अपने शरीर का नास होने से पहले अपने क्रोधखा नास कर लिया हो जो संपूर्ण प्राणियों का हित करता है जिसका मन किसी भी कर्म में नहीं बंदता और जो अपने भटकते हुए मन को एक जगह केंद्रित करके परमात्मा को याद करता है वही व्यक्ति सुखी भी है और परमेश्वर सहीत सब का प्यारा भी हे अरजुन ये इंद्रिया मन बुद्धी इच्छा आशा डर और क्रोध ही तेरे दुश्मन है इनका त्याग कर दोस्तो हमारी बोड़ी यानि की शरीर हमेशा रिलेक्स रहना चाता है क्योंकि बाई नेचर शरीर एक निर्जीव चीद ही है अगर उसमें आत्मा ना हो तो लेकिन हम यह सोच लेते हैं कि मैं तो शरीर हूँ ये मेरी आखे हैं ये मेरे हाथ हैं और अब मेरा शरीर मुझे सोने के लिए बोल रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपका शरीर आपकी बुद्धी पर भारी पड़ चुका है इसलिए आपको यह समझना होगा कि आप आत्मा हो और इस शरीर को आप अपनी बुद्धी से जिस तरह चलाना चाहोगे वह वैसा ही चलेगा दोस्तों जो रास्ते भागवत गीता में बताए जा रहे हैं वह मनुश्य को परमात्मा से मिला देते हैं और अगर आप इन सब बातों को अपनी लाइफ में उतारोगे तो आप अपने सपनों को तो आसानी से हासिल करी लोगे जैसे कि कहा गया है कि भगवान की प्राप्ति के लिए मन को वश्मे करना बहुत जरूरी है ठीक उसी प्रकार से आपको अपनी लाइफ में भी मनजिल हासिल करने के लिए मन को वश्मे करना बहुत जरूरी है भागवत गीता अध्याई 6 ध्यान योग भागवत गीता के छटे अध्याय में हम जानेंगे कि एक योगी क्या होता है और योगी कैसे बनते हैं यानि कि आज की लाइफ में बोले तो वह है इंसान जो अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहता है इसके साथ साथ हम यह भी जानेंगे कि क्या होगा अगर आपने इस जीवन में बहुत महनत करी लेकिन फिर भी आपकी डेथ होने से पहले आपका सपना पूरा नहीं हुआ श्री कृष्ण बोले केवल अपने सांसारी करमों को त्यागने वाला ही योगी नहीं होता बलकि जो व्यक्ति करने योग्य सब काम को करता हुआ उनके फल का लालच नहीं करता वही असली योगी कहलाता है जो व्यक्ति अपने मन को जीत लेता है तो उसके लिए इस संसार में और कुछ भी जीतना जरूरी नहीं होता और जिसका मन इधरूदर भटकता रहता है उसके लिए इस संसार में कुछ भी पाना आसान नहीं होता क्योंकि हमारा गुलाम मन हमारा मित्र होता है और अगर हम उसके गुलाम बन जाते हैं तो वो हमारा सबसे बड़ा शत्रू बन जाता है जो व्यक्ति अपने मन के और संसार के किसी भी विचार, वासना या वस्तू से मोहित नहीं होता और जो मित्र, दुश्मन, महात्मा, पापी, जीव, जन्तु, आदी के प्रती समान दया भाव रखता है वही योगी की असली निशानी होती है अरजुन और जब इस तरह का योगी भाव आने लगे, तो बिना किसी आशा के, बिना किसी भाई के, अपने मन को मित्र बना कर मेरा ध्यान करना चाहिए ऐसा योगी नींद और भोजन भी उतना ही करता है, जितना आवश्यक हो ऐसा योगी उसी तरह से अपने वचन पर इस्तिर रहता है, जैसे पूरी तरह रुकी हुई हवा में दीपक की लो होती है जब जब भी उसका मन भटके, तब तब उसको उस इच्छा को वसमे करके फिर से मन को केंद्रित करना चाहिए और जब योगी इस संपूर्ण ध्यान की अवस्था में आ जाता है, तो बड़े से बड़ा दुख भी उसको उसके स्थान से नीचे नहीं गिरा सकता अरजुन ने कहा, मगर हे कृष्ण, यह मन बहुती चंचल और हटीला है इसको एक जगह पर रोकना, हवा को एक जगह पर रोकने की तरह बहुत मुश्किल है श्री कृष्ण बोले, हाँ यह सत्य है कि मन को वश्मे करना बहुत कटिन है लेकिन यहे भी जान लो कि बार बार योगा भ्यास और आत्म विश्वास से असंभव को संभव बनाये जा सकता है अर्जुन ने फिर पूँचा कि हे कृष्ण अगर कोई योगी इस तरह से ध्यान केंदित करके योग करे लेकिन अगर अंतिम समय में किसी कारण वस उसका मन भागने लगे तो क्या उसकी पूरी महनत शुनने हो जाएगी श्री कृष्ण बोले नहीं अर्जुन निरंतर परमात्मा की तरफ बढ़ना हर आत्मा का अधिकार है अगर किसी कारण वस वह योगी आत्मा योग की रह से विजलित भी हो जाती है तो भी उसको योग ब्रष्ट पुन्य पुरुसों के लोक में कई वर्स सुक और आनंद मिल जाता है और वहाँ पर वह ध्यान ब्रष्ट योगी भी सुक में समय बिता कर फिर से किसी पुन्यात्मा के परिवार में जन्म ले लेता है और इस तरह से उस आत्मा की यात्रा वहीश शुरू हो जाती है जहां पर उसने पिछले जन्म में समाप्त करी थी और इस प्रकार से उसे एक नया रूप नया जीवन परमात्मा से मिलन के प्रियत्न के लिए फिर से मिल जाता है अर्थार्थ उसका पिछले जीवन में किया गया योग बेकार नहीं जाता लेकिन लगातार प्रियत्न करने वाला योगी इसी जन्म में अपने जीवन चकर से मुक्त होकर परमात्मा में विलीन हो जाता है एक योगी तपस्वियों और विद्वानों से भी श्रिष्ट है इसलिए अरजुन तू भी योगी बन क्योंकि जो योगियों में भी परम होता है वह मेरा भी परम प्रिय होता है दोस्तों हर वो इंसान जिसकी आँखों में कुछ बड़ा करने का सपना है उसको अरजुन की तरह ही एक योगी बनना चाहिए योगी वो इंसान है जो पूरी तरह से इमोसिनली बैलेंस्ड है न्यूट्रल है जो दूसरों की बाते माइंड नहीं करता और हमेशा आपने टार्गेट को पूरा करने के लिए मेहनत करता है लेकिन दोस्तों जिन्दगी का किसको पता भगवान ना करे कि ऐसा हो कि कोई इंसान उसके सपने पूरे होने से पहले ही मर जाए तो उसकी तो मेहनत किसी काम की ना रही और सपने सपने ही रह गए पर एक बहुत ही सेक्रेट बाद भगवान कृष्ण ने इस अध्याय में यह बताईए कि अगर आप मेहनत कर रहे हो और आपने बहुत एक्सपिरियंस गेन कर लिया है बहुत नौलेज हासिल कर लिया है लेकिन फिर भी आपको मनजिल नहीं मिली और किसी रीजन की वज़े से परमातमा न करे ऐसा हो पर आपकी डेथ हो जाए यह सपने के लिए महनत करते करते बुड़े होकर मर जाओ तो इस केस में चाहे आपको जीते जी फल मिले या ना मिले मरने के बाद में आपको स्वर्ग में अपने कर्मों के अनुसार पूरा सुख मिलेगा और जब आपके अच्छे कर्मों का बेलेंस खतम हो जाएगा तो आप फिर से धर्ती पर जन्म लेकर आओगे और बाई नेचर आप ऐसे माहूल या घर में जन्म लोगे जिसमें आपको पिछले जन्म के ग्यान वाला लेवल नेचरली ही मिल जाएगा और आपको उसके आगे की मेहनत करने के लिए फिर से एक पूरी नई जिन्दगी मिल जाएगी ऐसा मैं नहीं श्वर्म कृष्ण ने योगी के बारे में बताते हुए इस गीता के छटे चेप्टर के स्लोक नमबर 37 से लेकर स्लोक नमबर 45 तक यही बात कही है और ये भी कहा है कि ये उनके लिए एप्लिकेबल है जो सच में बहुत बहुत मेहनत करते हैं यह भागवत गीता सार आप यूटूब के जीत फिक्स चैनल पर सुन रहे हैं भागवत गीता के साथवे चेप्टर में बताया गया है कि इश्वर किस तरह से इस संसार को चलाते हैं इश्वर को कौन से भक्त बहुत अच्छे लगते हैं इंसान भगवान को क्यो नहीं जान पाता है भगवान कृष्ण बोलते हैं कि हे अर्जुन अब मैं तुझे वो बाते बताने वाला हूँ जिनको जानकर तुझे इस संसार में दूसरा कोई सा भी ग्यान जानने की जरूत नहीं पड़ेगी हजारों लोगों में से कोई एक मुझे प्राप्त करने की कोशिश करता है और एसे हजारों कोशिश करने वालों में से कोई एक ही मुझे बहुत समर्पन के साथ प्रेम करता है मेरे दो रूप हैं एक जड़ रूप यानि की जिसमें प्रत्वी, अगनी, जल, वायू और आकास के साथ-साथ मन, बुद्धी और एहंकार है वही दूसरा चैतन रूप जिसमें इस रष्ठी का चक्र है समय को भी मैं ही चलाता हूँ जल, सूरज, चंद्रमा, ओमकार में मैं ही हूँ प्रत्वी की सभी पवित्र गंद, अगनी और भुद्धी जीवियों का तेज, तपस्वियों का तप, धर्मों का पवित्र कर्म, बलवानों का बल, और अलग-अलग समय कालों का भीज भी मैं ही हूँ इस संसार के लोग संसारी गुणों के गुलाम हैं, इसलिए मुझे नहीं जान पाते, और वास्तों में तो ये संसारी गुण भी मेरी ही माया है, मगर जो मनुश्य इस मेरे ही माया जाल को तोड़ देता है, वो मेरा हो जाता है माया जाल में फसे हुए मुर्ख लोग मेरी शरण में नहीं आ पाते हैं कोई भी भक्त चार तरह से मेरी पूजा करता है कोई प्राप्ती चाहने वाला कोई दुख के संकट में याद करने वाला मुझे जानने की इच्छा रखने वाला या फिर मुझे पहले से ही जानने वाला लेकिन इन में से मुझे अत्यंत प्रेम करने वाला ज्यानी बहुत पसंद है ये चारों ही तरह के भक्त दयावान होते हैं लेकिन ज्यानी फुरुस्तो मानो जैसे मेरा ही रूप हो और ग्यानियों में भी जो व्यक्ति मुझे बहुत सारे जन्मों से मानता आया है वो म्रत्यू के पस्चात मुझ में ही समा जाता है जो लोग किसी इच्छा पूर्ती के लिए अगर किसी देवता की भक्ती करते हैं तो मैं उन भक्तों की आस्ता उनी देवताओं में स्थिर कर देता हूँ और वो भक्त उनी देवताओं को प्राप्त हो जाते हैं लेकिन यह फल ज्यादा समय तक नहीं चलता और अगर कोई भक्त अगर किसी भी प्रकार से मेरी ही पूजा करता है तो उसे मैं अपना ही बना लेता हूँ जो मुर्ख मुझे जन्म लेने और मरने वाला मानते हैं वो मुझे प्राप नहीं कर पाते मैं भूतकाल, वर्तमान और भविश्य को पूरा जानता हूँ जबकि श्रद्दा रहित लोग मुझे भी नहीं जान पाते जो भक्त इस सांसारिक मोह और माया को छोड़कर श्रेष्ट कर्मों का आचरन करके मेरी भक्ती करते हैं वो इस मुर्त्यू से मुक्त होकर मुझे में ही समा जाते हैं तो दोस्तों आज के समय के हिसाब से इस चैप्टर का मतलब आप इस तरह से निकाल सकते हैं जब आप अपनी लाइफ में कोई टारगेट सेट करते हो तो आप टाइम बीतने के बाद टारगेट को भूलने लगते हो क्योंकि डिस्ट्रेक्शन्स बहुत सारे होते हैं जैसा स्री कृष्ण ने बताया कि माया जाल में फसा हुआ व्यक्ति भगवान को भूल जाता है ठीक वैसे ही कई बार बहुत मेहनत करने वाला व्यक्ति भी राह से भटक जाता है और सोचने लगता है कि ये टारगेट वरगेट सब बेकार है लाइफ के मजे लो कल को पता नहीं रहूं या ना रहूं और इस तरह के लोगों को गीता में मुर्ख कहा गया है जो इतना भी नहीं जानते कि ये डिस्ट्रेक्शन तो खुद महनत करने वालों को आजमाते हैं कि ये इनसान उसमें उलज के रह जाएगा या इसको पार कर जायेगा और इस तरह से लगातार बिना भटके जो हाड़ वर्क करता है उसी को सक्सेस मिलती है भागवत गीता अध्याई आठ भगवान की प्राप्ति भागवत गीता के आठवे चेप्टर में आप जानेंगे कि भगवान क्या है और उनको कैसे प्राप्त किया जा सकता है देवता कौन है ये संसार कैसे चलता है और क्यों हमें आज से ही हार्ड वर्क में लगना चाहिए अरजुन बोले ये कृष्ण ये परम भ्रम क्या है आध्यात्म क्या है कर्म क्या है ये संसार क्या है और ये देवता कौन है इस संसार का फैसला कौन करता है और कोई योगी आपको कैसे पहचानता है श्री कृष्ण बोले ब्रह्म परमक्षर है आध्यात्म जीवों का स्वरूप है कर्म भूतकाल का एक ऐसा त्याग है जिस से वर्तमान में परिणाम उत्पन्न होते है हमेशा उत्पन्न और अंत होने वाले का नाम संसार है जिनको शास्त्रों में परम पुरुष बताया गया है वही देवता है इस संसार का फैसला करने वाला मैं ही हूँ और जो भी पुरुष अपने अंतकाल में जिस जिस भाव को याद करता हुआ और अपने ध्यान को ब्रकुटी में केंद्रित करके शरीर छोड़ता है तो वह उसी भाव को प्राप्त होता है इसलिए मेरा इस्मरंड करने वाले सदेव मेरे पास ही आते हैं इसलिए अरजुन तू भी मुझे में ही ध्यान रखके युद्ध कर जिससे की तू मुझे ही प्राप्त होगा जो लोग हमेशा मुझे याद करते हैं वह बहुत आसानी से मेरे पास आ जाते हैं और जो मेरे पास आ जाता है उसके दुख और म्रत्यु चक्र समाप्त हो जाते हैं ब्रह्मा का एक दिन एक हजार युगों का होता है और एक रात भी एक हजार युगों की होती है ब्रह्मा के दिन की सुबह में ही संपूर्ण संसार का निर्मान होता है और रात के आरंब में ही वह संसार फिर से ब्रह्मा में समा जाता है और हर दिन ऐसा ही चक्र चलता रहता है लेकिन जो मेरे भक्त होते हैं वो जल्दी ही इस चक्र से मुक्त हो जाते हैं अर्जुन अब मैं तुम्हें वह दो रास्ते बताऊंगा जिनसे होते हुएी लोग या तो परमगती को प्राप्त होते हैं या फिर इस संसार में वापस आते हैं जब सूर्य का प्रकास रहता है शुकल पक्स होता है और सूर्य उत्राइन में होता है तब शरीर छोटने वाले कर्म योगी मेरे पास हमेशा के लिए आ जाते हैं जब रात्री होती है, क्रिश्न पक्स होता है और सूर्य धक्षिनायन में होता है उस वक्त पर कर्म योगी शरीर त्याक कर परलोक में बहुत समय तक तरह तरह के आनंद सुक भोग करके वापस जन्द लेते हैं केवल एक योगी ही इस रहस्य को जानकर सब कर्मों के फलो का मोह चोड़कर परम भ्रम को प्राप्त होता है दोस्तों इस चैप्टर का आप आजकल की लाइफ के लिए इस तरह से मिनिंग निकाल सकते हो कोई भी वो मंजिल जिस पर आप हमेशा के लिए अपना नाम दुनिया के सामने लिखना चाहते हो उसके लिए आपको बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा क्योंकि जैसा श्री कृष्ण ने बताया कि ये संसार का चक्र बहुत बड़ा है और लोग आते रहते हैं और लोग जाते रहते हैं लेकिन जिन लोगों को अपनी लाइफ में कुछ ऐसा करना है जिसकी वज़े से उनका नाम हमेशा के लिए दुनिया में हो जाए उन लोगों को ज्यान योगी और कर्म योगी बनना पड़ेगा ब्रह्मा का जो एक दिन है उसका मतलब है कि ये यूनिवर्स बहुत पहले से है और बहुत आगे तक चलेगा और इनसान की लाइफ उस यूनिवर्स के सामने बहुत बहुत छोटी है इसलिए ऐसा ना हो कि आफ लाइफ में सिर्फ सपने सजो के बेट जाओ और ब्रह्मा जी की शाम हो जाए भागवत गीता अध्याइनो अत्यंत गुप्त ग्यान भागवत गीता के नाइन्थ चेप्टर में हम जानेंगे कि जब हम अलग-अलग देवताओं की पूजा करते हैं तो उससे क्या होता है इसी को हम प्रेक्टिकल लाइफ में लाकर भी जानेंगे श्री कृष्ण बोले कि हे अरजुन अब मैं तुझे बहुत ही गुप्त और बड़ा ग्यान देने वाला हूँ वह मनुष्य जो मुझे में सुरद्दा नहीं रखते वह इस संसार में बार बार दुख भोगने के लिए आते रहते हैं और जाते रहते हैं मैं ही इस संसार को बार बार बनाता हूँ और मिटाता हूँ मैं ही मनुश्यों को उनके कर्मों के अनुसार फल देता हूँ पुनर जन्म देता हूँ लेकिन मुझे मेरे काम का बिलकुल भी मोहे और एंकार नहीं है मैं यह कर्म करते हुए भी इस कर्म के बंदन में नहीं बंदता सब कुछ करके भी मैं नहीं मानता कि मैं कुछ करता हूँ मेरी माया जाल में फसने वाले और मुझे नहीं समझने वाले मुर्ख लोग और बेकार की आशा और बेकार काम करने वाले लोग हमेशा इसी संसार में फसे रह जाते हैं जो वेदों को पढ़के स्वर्ग प्राप्ति के लिए मेरी पूजा करते हैं, वे लोग इंदर के स्वर्ग का आनंद भोगते हैं, लेकिन उनके स्वर्ग के सुख तब तक ही चलते हैं, जब तक उनके मानव जीवन के पुन्ने खत्म नहीं हो जाते हैं, और जब उनके पुन् शक्ताइं पूरी करता हूँ, बल्कि उन्हें सदा के लिए मेरी शरण में भी लेता हूँ, देवताओं को पूजने वाले देवताओं के पास, पित्रों को पूजने वाले पित्रों के पास, राक्षसों को पूजने वाले राक्षसों के पास, और मुझे मानने वाले सदा मेर और कर्म करे तो मुझमें ही अरपन करके करना इस प्रकार से तु मुझको ही प्राप्त हो जाएगा मेरे लिए प्रिये और एप्रिये सब बराबर है यहां तक कि अगर कोई बहुत ही दुराचारी हो चाहे इस्तरी पुरुष हो चाहे राजा या भिखारी भी हो तो वह भी मु कुछ में समर्पित रहेगा तो मुझे ही प्राप्त करेगा दोस्तो जैसा कि श्री कृष्ण ने कहा कि जो जिसकी पूजा करता है मैं उसको उसी से जोड़ देता हूं दोस्तो इस बात का बहुत गहरा मीनिंग है हम जिस तरह के इंसान के साथ समय विताएंगे टाइम बीतने क बाद में हमारी थोर्स पर भी उसका असर हो सकता है इसलिए निगेटिव थोर्स वाले लोगों से दूर रहना चाहिए और जो लोग पोजिटिव रहते हैं जिनकी जिन्दगे में कुछ करने का मकसद है उनकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए क्योंकि आज बले ही वो कुछ ना ह लेकिन जैसा भगवान ने कहा कि जैसी भावना वैसा नतीजा तो उस प्रकार से सही रास्ते पर चलने वाले एक दिन वन्जिल तक पहुँच ही जाते हैं भागवत गीता अध्याइदस भगवान की महीमा भागवत गीता के दसवे चेप्टर में आप भगवान के द्वारा यह जानेंगे कि क्या भगवान का कोई रूप है भगवान कहां किस किस रूप में रहते हैं वैसे तो आपने बहुत बार सुना है कि भगवान ऐसे है, भगवान वैसे है, यहाँ है, वहाँ है, हर जगए है, पर इसको हम जरा बारिकी से जानेंगे और मैं आपको यह भी बताऊंगा कि क्या इंसान के लिए भगवान को पूरा जानना संबव है श्री कृष्ण बोले, अर्जुन, तु मेरा सच्चा मित्र है और मुझसे प्रेम करता है, इसलिए अब मैं तुझे मेरे बारे में बताता हूँ, मेरे जन्म को कोई नहीं जानता, लेकिन जो यह जानता है कि मैं कभी नहीं जन्म लेने वाला और कभी नहीं मरने वाला हूँ, वही सबसे बड़ा ज्यानी है, ज्यान और मुर्खता, सत्य और ज्हूट, सुख और दुख, मन और बुद्धी, रचना और नाश, कीरती और अपमान सहीत सभी भाव, वास्तों में मैं ही तो हूँ, इस संसार में जहां जहां जिसकी भी पूजा होती है, वह वास्तों में मै पण करते हैं, उनके घ्यान के अंधकार को मैं ही घ्यान के उजाले से रोशन करता हूँ, इस पर अरजुन बोले, कि हे क्रिश्न, आपने जो अभी तक खुद के बारे में बताया है, उन सब बातों को मैंने मान लिया है, लेकिन आपकी बाते मेरा और ज्यादा मन मोह रही है हाला कि आप ही खुद को पूरी तरह से जानते हैं लेकिन फिर भी मैं आपको किस तरह से मानू और अपनी शक्तियों और महिमाओं के बारे में भी बताईए इस पर श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन वैसे तो मेरे विस्तार का कोई अंत नहीं है लेकिन फिर भी मेरी जो भी जानकारी तेरे लिए जानना जरूरी है उससे मैं तुझे बताऊंगा अर्जुन सभी समय मुझसे ही बने हैं भूत, वर्तमान और भविश्य भी मैं ही हूँ मैं ही विश्णू, सूर्य और चंद्रमा हूँ वेदों में सामवेद, देवों में इंद्र और इंद्रियों में मन जीवों में आत्मा, परवतों में सुमेर रुद्रों में शंकर, वस्वों में अगनी और धन दोलत में कुबेर भी मैं ही हूँ जल में समुद्र, ग्रहों में ब्रहस्पती अडे रहने बालों में पहाड, देवर्शियों में नारद, पैडों में पीपल, हातियों में एरावत, मनुश्यों में राजा, गायों में काम धेनू, सर्पों में सर्पराज, नागों में शेशनाग, राजाओं में यमराज, गणनाओं में गणित, पक्षियों में गरुड, योध्धाओं में श्री राम, समुद्र में मगरमच, नदियों में गंगा, विध्याओं में ब्रह्म विद्या, विवादों का निर्ने, अक्षरों में ओम, कालों का महाकाल, मंत्रों में गायत्री, महिनों में मार्क्षीस, रित्वों में बसंत भी केवल मैं ही हूँ, छलों क जुआ, जीतने वालों की विजय, निश्चे करने वालों का निश्चे और भक्त पुरुशों की भक्ती भी मैं ही हूँ। इसी काम का नहीं है, बस तु इतना जान ले कि ये संसार तो मेरे एक छोटे से अंस मात्र से ही चलता है। उन चीजों में अपनी एनरजी और टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, जिनको जानना आपके लिए जरूरी नहीं होता। सिर्फ आप इतना ध्यान रखें कि ऐसा कौन सा नौलिज है जो आपको अपनी मनजिल तक पहुँचाएगा। भागवद गीता अध्याग्यार भगवान का अनन्त रूप भागवद गीता के ग्यारहवे चैप्टर में भगवान के विराठ रूप के बारे में जानेंगे। अर्जुन बोले, हे कृष्ण, आपके दिये हुए ज्यान से मेरे संधेह दूर हो गये हैं। लेकिन अगर संभव हो, तो मैं आपका महान रूप देखना चाहता हूँ। इस पर श्री कृष्ण ने कहा, अवश्य अर्जुन, परंतु तु इन मानव की आँखों से यह सब नहीं देख पाएगा। इसलिए मैं तुझे यह सब देखने के लिए दिव्य आँखे देता हूँ। इसके बाद जो अर्जुन ने देखा, वह वास्तों में कलतना से परे था। को देख रहा हूँ। लेकिन आपके शरीर का ना तो कोई आरंव दिकरा ए। ना कोई मत्य है और ना ही कहीं अंत। आपमें हरत रहे के अस्त्रि सच्त्र हैं, हरत रहे के प्रकास और सूर्य है स्वर्ग और धर्ती के बीच का पूरा आकास मानो आपसे ही भर गया है कई देवता के समूँ आप में प्रवेश कर रहे हैं कई आपकी वंदना कर रहे हैं तो कई लोग भैभीत होकर हाथ जोड़े खड़े हैं आपके अनंत हाथ पेर, पेट, आखों, मुह वाले रूप को देखकर समस्त स्रश्टी सहीत मैं बहुत व्याकुल हो रहा हूँ मैं पांडवों कोर्वों की संपून सेना के महान युद्धाओं को अन्त होकर आप में जाता हुआ देख पा रहा हूँ आपके अनेक तरह के उग्र रूप इस संपून ब्रहमांड को बहुत उर्जा दे रहे हैं हे कृष्ण, इतने रूपों में आप कौन से हो, मैं आपको पहचान नहीं पा रहा हूँ इस पर कृष्ण बोले, मैं हर जगय हूँ, और मैं ही समय हूँ इन सेनाओं के योध्धाओं को नश्ट करने के लिए परकट हूँ इन सब योध्धाओं की मोत में पहले ही लिख चुका हूँ तू तो सिर्फ इनकी मोत का कारण है, मारने वालत तो स्व्यम मैं ही हूँ इस पर अर्जुन भहवीत लेकिन गदगद होकर बोले हे भगवान, आपका यह रूप देखकर अब मुझे पता लगा कि क्यों योगी, महर्सी, देवता जैसी आत्माएं आपका पूजन करती है आप तो सत्य और असत्य से भी परे हैं आपके इस रूप का वर्णन करने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है आप ही इस जगत के पालन करता और विनाशक हो आपको कोटी-कोटी नमसकार आपके लिए हर धिशा से नमसकार क्योंकि आपका कोई आदी नहीं है, मद्य नहीं है, और अंत भी नहीं है हे प्रभु मैंने जाने अन जाने में आपको भाई, कृष्ण, मित्र कहा है और कई बार लोगों के सामने आपका मजाक भी उड़ाया है मुझे आपकी सत्य का पता नहीं था इसलिए अगर संभव हो तो मुझे क्षमा कीजिए मैं आपकी वंदना करता हूँ पिता जैसे पुत्र को और सखा जैसे सखा को च्षमा कर देता है वैसे ही आप भी मुझे च्षमा करें आपकी इस रूप को देखकर मैं खुस भी हो रहा हूँ और भाईबीत भी हूँ इसलिए अब करपा करके आप अपना प्रसिद्ध चतरभुज विष्णु रूप दिखाईए मैं आपको मुकुठ चक्र और गदा के साथ देखना चाहता हूँ इस पर स्री कृष्ण बोले कि अर्जुन मैंने तेरे आग्रहे पे वह रूप दिखाया है जिसको आज तक कोई मनुष्य नहीं देख पाया है और नाहीं देख पायेगा मेरे इस रूप और अनन्त आकार को देखकर तु व्याकुल भी ना हो और पागल भी ना हो और अब तेरी इच्छा अनुसार तु मेरा चतरभुजी रूप भी देख इस प्रकार से श्री भगवान ने अपना चतरभुजी रूप दिखा कर अर्जुन का साहस बनाया और अनन्त रूप से उत्पन हुई व्याकुलता भी दूर करी इस पर अर्जुन बोले कि हे कृष्ण अब मैं आपके इस रूप को देखकर फिर से शान्त हो गया हूँ कृष्ण बोले अर्जुन जो चतरभुजी रूप तुमने अभी देखा है वो बड़ा ही दुरलब है और इसको देखने के लिए देवता भी तरस्ते हैं यह चतरभुजी रूप किसी भी यग्य, दान, तप और वेद से देखा जा सकता है परन्तु अर्जुन जो तेरी तरह मेरा परम भक्त है करतव्य परायन है, वासना और बेर रहित है वह अंत में मुझे ही प्राप्त होता है इसलिए मैंने यह रूप तुझे दिखाया है दोस्तो गीता के इस अध्याय से आप आज के टाइम में यह सीख सकते हो कि अगर हम अपनी मेहनत के रास्ते पर सही है तो कई बार हमें अपनी सफलता को पाकर विश्वास नहीं होता हमें पता ही नहीं लगता कि हमने इतनी मेहनत कर ली और जब सफलता आती है तब भी लगता है कि यह तो बहुत बड़ी है मैंने इतनी मेहनत तो की ही नहीं थी और दोस्तो यही महान लोगों का एक गुण भी है वो मेहनत करते हैं लेकिन उनको यह भी हावास नहीं रहता कि वो कितनी मेहनत कर रहे हैं यह उनके बड़पन को दिखाता है दोस्तों गीता के बारहवे चेप्टर में हम जानेंगे कि अपने गोल्स पर कैसे अडिक रहें एक स्टूडेंट को क्या करना चाहिए अरजुन ने कहा कि हे भगवान आपको क्या मानकर पूजना ज्यादा अच्छा है रूप या फिर निराकार श्री कृष्ण ने कहा जो भगवान को एकाग्र करके श्रद्दा से युक्त होकर मुझ सगुन रूप परमेश्वर को भजते हैं वह मुझे योगियों में श्रेष्ट लगते हैं परन्तु जो भगत अपनी इंद्रियों को वश्मे करके मन भुद्धी से परे मेरे अविनाशी रूप पर ध्यान लगाते हैं वह मुझे ही प्राप्थ होते हैं जो भगत अपने करमों को मुझे में अरपन करके मेरा चिंतन करते हैं वो भी मुझे ही प्राप्थ होते हैं इ अगर तु मन को रोकने के अभ्यास में भी ऐसा फल है तो तु मेरे लिए ही कर्तव्य परायन हो जा और कर्म फल का त्याग कर दे अभ्यास से ग्यान स्रेष्ट है ग्यान से मुझ परमेश्वर का ध्यान स्रेष्ट है और इस ध्यान से भी श्रेष्ट है सभी कर्मों के फल का त जिससे तुरंत ही शान्ती मिलती है। कर्म और मेरी सेवा करते हैं वह मुझे अतिप्रिय है। दोस्तों इस चेप्टर में बताया गया है कि आपको अपने खुद के पुराने अनुभों से सीखना चाहिए। एक स्टुडेंट को या एक उस इंसान को जो अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहता है। उसको कम खाना चाहिए और हर तरह के इमोशन में सिर्फ यह सोचना चाहिए कि खुद का सपना कैसे पूरा करूँ। यह भागवत गीता सार आप यूटूब के जीत फिक्स चैनल पर सुन रहे हैं। भागवत गीता अध्याय 13, क्षेत्र, क्षेत्रग्य, विभाग योग। वही बीज समय आने पर उसी प्रकार का फल देता है। इसलिए इस शरीर को क्षेत्र कहा गया है। यह क्षेत्र और क्षेत्रग्य का ग्यान बहुत विद्वानों द्वारा बहुत तरीके से कहा जाता है। और इस ग्यान में पांच महाभूत यानि कि प्रत्वी, अगनी, जल, वायू, आकास को मिलाकर मन, बुद्धी, एहंकार और सभी इंद्रियां भी शामिल है। इसके साथ साथ इसमें सुख दुख, चेतना, शरीर, धेरिये और विकार भी सम्मिलित है। अब परंभर्म को प्राप्त कराने वाला ग्यान क्या है यह मैं तुझे बताऊंगा। मनुस्य में कोई भी खूबी होने पर उसमें किसी तरह का घमंड नहीं होना चाहिए। मुझ परमेश्वर में पूरी तरह से समर्पन और ध्यानमगन रहना चाहिए। और शंकर की तरह विनास भी करता है वह अलग-अलग कालों में होते हुए भी एक जैसा लगता है और एक ही काल में भी अलग-अलग तरह का होता है। परम भ्रमों से भी परम है और सब प्राणियों के साथ उनके हृदे में निवास करता है। परन्तु इसके बाद भी यह जानने की योग्य है फे अरजुन इस प्रकरती और पुरुष का भी कोई आरंब नहीं है क्योंकि प्रेम और ग्रेना और तीनों तरह के गुण अर्थार्थ, सत, रज और तम भी प्रकरती से ही आते हैं। प्रकरती से जन्मा मनुष्य प्रकरती के ही गुणों को भोगता है और इनी गुणों के भोग के अनुसार ही उसका जन्म और मरंट तै होता है। जो मनुष्य सभी कर्मों को प्रकरती से ही होने वाला मानता है वह अपनी आत्मा को अकरता समझ कर इस भोग सागर से पार हो जाता है। हमारे ही कामों से हमें तकलीफ या खुशी मिलती है। मान लीजिए हमारा शरीर खेत की तरह है और हम हैं इसके किसान। अब हम जो भी इस खेत में बोएंगे फल भी उसी भीज के अनुसार हमें भोईशे में जाकर मिलता है। भागवत गीता अध्याय चोधय प्रकरती के तीन गुण। दोस्तो भागवत गीता के चोधवे चेप्टर में हम जानेंगे कि किस तरह से हमारा स्वभाव और यह संसार तीन गुणों में बटा हुआ है। श्रीक कृष्ण बोले हे अर्जुन अब मैं तुझे संसार के उन तीन गुणों के बारे में बताऊंगा जो आत्मा को शरीर के मोह से बांदते हैं और जिने जानकर कोई भी मनुष्य मुझे पा सकता है। तीनो गुण है सत्व गुण, रजो गुण और तमो गुण। तीनो गुण की प्राप्ति होती है। सत्विक कर्म का परिणाम है सुख, राजस कर्म का परिणाम है दुख और तामस कर्म का परिणाम अज्यान होता है। जो व्यक्ति इस बात को जानता है कि यह तीन गुण ही उससे सब काम करवाते हैं। तब वो है अपने करतापन से और इस संसार से मुक्त हो जाता है। और इस तरह से सोने, पत्थर और मिट्टी को एक जैसा समझने वाला मनुष्य परंभरम अर्थात मुझे प्राप्त हो जाता है। दोस्तों यह तीन प्रकार सात्विक, राजस और तामस हमारी डेली लाइफ में बहुत यूजफुल है। अगर आप महनत करके कुछ उम्मीद नहीं करोगे तो आप हमेशा खुस रहोगे। अगर आप किसी अच्छे रिजल्ट की काम ना करके महनत कर रहे हो तो कोई गयारंटी नहीं कि खुशी होगी या दुख होगा। अगर आपने किसी का नुकसान करने के लिए कर्म किया है तो यह निश्चित है कि किसी ना किसी जमय आपको ही दुख मिलेगा। भागवत गीता अध्याई पंद्र है पुरुशोत्तम योग। वो तीन तरह के गुण यानि कि सत्व, रज और तम से ही बनिये। इसकी जड़ों में स्वम परमात्मा विराजमान है। इस पेड़ की शाखाओं के अंत में नई कौपले मनुष्य की इच्छाओं को दिखाती है। जालन करके उस परम भ्रम को ढूंडना चाहिए। और जिसका मान, मोह, सम्मान, अप्मान सभिनष्ट हो गए हैं और भुद्धी स्तिर हो गई है। वह पुरुश इससे मुक्ति पा सकता है। और मुक्ति पाकर जिस परमपद को वे पुरुश प्राप्थ होते हैं, उसको को कोई भी सूरज रोशन नहीं कर सकता क्योंकि वह मेरा परमधाम है। हे अरजुन, इस मानव शरीर में आत्मा मेरा ही अंस है और यह आत्मा ही मरत्यू के बाद दूसरे शरीर में चली आती है। यह शरीर कान, आख, तवचा, जीब, नाक और मन से ही इन इंद्रियों का और व आलन पोशन करता है। इसलिए मैं ही पुरुशोत्तम हूँ। दोस्तों इस चैप्टर में हमने देखा कि हम जिन्दगी में बहुत बार उस चीज के पीछे भागते हैं, जिसको हासिल करके भी हमारी इच्छा खतम नहीं होती। हम जितनी इच्छाएं पूरी करते हैं, उतन इसको ढूंड पाएगा। अब मैं तुझे असुरी स्वभाव बताऊंगा। घमंड, क्रोध, सांसारी का सकती, नफरत, अज्ञान, वासनाय, आशाय करना और शरीर को इंद्रियों के वश में रखना असुरी स्वभाव है। असुरी स्वभाव वाले नातो समान से बात करते हैं और नाही सत्य बोलते हैं। बूरे करमों से जिनका स्वभाव पूरी तरह से नष्ट होकर बुद्धी मन्द हो चुकी है। और जो इस संसार में सिर्फ नास का कारण ही बनते हैं। इन व्यक्तियों की इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती। उन व्यक्तियों का सुक सिर्फ इंद्रियों के सुक तक ही सीमित है। वह हमेशा और अधिक वस्तुए प्राप्त करने में ही लगे रहते हैं। वह हर काम को करने वाला खुद को ही मानते हैं। वह सिर्फ दिखावे के लिए ही धर्म और दान करते हैं। देविय स्वभाव से मुक्ती होती है जबकि असुरी स्वभाव से बंधन उत्पन्न होता है। असुरी स्वभाव वालों को तो मैं बार-बार असुरों में ही जन्म देता हूँ। इस तरह से असुरी हमेशा नीचे गिरते रहते हैं। हे अरजुन, काम, क्रोध और लोब ही नरक के तीन द्वार है। इसलिए इनको जितना जल्दी हो छोड़ देना चाहिए। जो भी मनुष्य इन तीनों नरक के द्वारों को छोड़ देता है। वह तो फिर मेरे ही आश्रय में आता है। इसलिए हे अरजुन, तु शास्त्रों सहीत इस देविय स्वभाव को प्राप्त करके आगे बढ़ता जा। दोस्तो इस चेप्टर का मीनिंग तो आपको आसानी से समझ में आही गया होगा। आखिर में जो तीन नेगेटिव फेक्टर्स बदाय गए हैं। वासनाए, गुस्सा और लोब यह सबसे बड़े दुश्मन हैं। इनसे जरा बचके रहना। भागवद गीता अध्याई सत्र है, श्रद्धा के रूप। दोस्तों गीता के सत्रवे अध्याई में आप जानेंगे कि कर्मों को, भोजन को, यग्ये को, तप को, ज्यान वगेरा को कौन से तीन भागों में बाटा गया है। अरजुन बोले, हे कृष्ण, जो मनुष्य शास्त्रों को छोड़ कर देवों की पूजा करते हैं, वो क्या है? सात्विक, राजस या तामस। और कर्म करता है, और कर्म को ही तप मान करके करता है, वह भी इस संसार से मुक्त है, जिस तरह से भोजन भी सात्विक, राजस और तामस होता है, उसी तरह से यग्य, तप और दान भी तिन तिन प्रकार के होते हैं, फलों से किया गया भोजन सात्विक होता है, राजस भोजन सुआद में तीखे जैसे कि मीठे खटे बहुत गर्म आदी होते है और तामस भोजन में जैसे धुरगंद वाले भिनारस के अधपके अपवित्र आदी है इस तरह यग्यों में शास्त्र विदी से नियत और फल की इच्छा रहिद किया गया यग्य साथविक है केवल फल प्राप्ति को ध्यान में रखकर किया गया यग्य राजस यग्य है शास्तरों के विरुद दान रहिद और शद्दा रहिद किया गया यग्य तामस यग्य है इसी तरह से तपों में ऐसा तप जो फलो की इच्छा से रहित हो सात्विक तब कहलाता है किसी वस्तु की प्राप्ती के लिए किया गया यग्य राजस तब कहलाता है और किसी की हानी करने के लिए किया गया तब तामस तब कहलाता है इस प्रकार से दान में बिना खुद को श्रेय दिये जिसको जो आवशकता हो वहे दान कर दिया जाए और यह समझा जाए कि दान ही करतव्य है वहे दान सात्विक दान कहलाता है जैसे कि भूके को खाना किलाना वस्तरहिन को वस्तर पहनाना अकाल क्षेत्र में अन्न दान करना जो दान उसके फलों को द्रश्टी में रखकर खुद का मान बढ़ाने के लिए सुर्ग की प्राब्ती के लिए और दान के बदले में वापस प्रत्युपकार की चाहए में दिया गया हो वह राजस्त दान कहलाता है जो दान बिना सम्मान के किसी को अपमान करके बल पूरवक दिया जाता है या किसी अयोग्य को दिया जाता है तो उसको तामस दान कहते हैं श्रद्दा सहीत फल की इच्छा रहित और जगत कल्यान के लिए किया गया दान यग्य और तप मनुष्य को इस संसारी माया से मुक्त करके मुझ में विलीन करता है दोस्तो इस चैप्टर में आपने सुना कि हर कर्म के तीन प्रकार होते हैं और इन कर्मों को करते टाइम आपके मन में जैसी भावना या जैसा मकसद होता है उसी तरह से आपको फल मिलता है और ये तीनों प्रकार है सत, रज, और तम सत सबसे अच्छा माना गया है तम सबसे गिराववा माना गया है सत का मतलब है आप जो भी काम करें, महनत करें उसमें एकदम एमोशनली स्टेबल होकर बिना उस काम की रिजल्ट के बारे में सोचे बिना उस काम को करने का क्रेडिट लीए खुद के मन की शुद्धता और संसार का कल्यान करने के लिए करें लेकिन आज के टाइम में हम अपने गोल्स के लिए काम करते हैं जिनमें हमें मैंनत के लास्ट में रिजल्ट चाहिए होता है भगवान कृष्ण ने कहा है कि हमारी दुखों का और काम बिगडने का यही मैन रिजन है कि हम उसके रिजल्ट के बारे में सोच सोच कर परिशान रहते हैं इसलिए दोस्तों आप भी सत के इस रास्ते पर रहने की कोशिश करें दोस्तों गीता के अठारवे और आखिरी चेप्टर में हम जानेंगे कि क्या त्याग और सन्यास एक ही है इस पूरे गीता गरंथ का निचोड भी आपको इसी चेप्टर में मिल जाएगा इसलिए आपको इस चेप्टर को लाश्ट तक ध्यान से सुनना चाहिए अर्जुन बोले हे कृष्ण मैं त्याग और सन्यास के बारे में जानना चाहता हूँ श्री कृष्ण ने उत्तर दिया कि अर्जुन इस संसार में कुछ लोग कर्मों के फलों को छोड़ने को त्याग कहते हैं और अगर कर्मों को ही त्याग दे तो उसको सन्यास कहते हैं। कुछ लोग सभी कर्मों को दोश भरे और सभी दुखों का कारण मानकर उनका त्याग करने के लिए बोलते हैं। और कुछ लोग बोलते हैं कि यग्य, तप और दान वाले कर्म कभी भी नहीं त्यागने चाहिए इसलिए अरजुन अब तु मेरे से त्याग और सन्यास को अच्छी तरह से समझ इन दोनों मैंसे मैं त्याग को पहले बताऊंगा क्योंकि यह त्याग भी तीन तरह का होता है साथविक, राजस और तामस यग्य, तप और दान ये तीनों त्याग के योग्य नहीं बलकि फल की इच्छा के बिना किया गया यग्य, तप और दान यही साथविक त्याग कहे जाते हैं मतलब जो शास्त्रों में दिया गया कर्म और धर्म जिसमें फल और आसकती ना हो उसको सात्विक त्याग कहा जाता है कोई मनुष्य अगर सभी कर्मों को यह समझ कर त्याग दे कि यह कर्म ही दुखों का कारण है तो यह त्याग राजस त्याग कहलाता है किसी अन्यमोह के कारण अगर किसी कर्म का त्याग कर दिया जाए तो त्याग को तामस त्याग कहते है जो व्यक्ति किसी भी काम से ना तो प्रेम करता है और ना ही नफरत करता है ऐसा भुद्धिमान व्यक्ति ही सच्चा त्यागी है मनुष्य शरीर कितना भी प्रियास कर ले लेकिन वो फिर भी पूरी तरह से कर्म को नहीं छोड़ सकता जैसे की सांस लेना इसलिए कर्मों के फलों को छोड़ देना ही सचा त्याग होता है जो लोग कर्म फलों का त्याग इस संसार में नहीं करते हैं उनके कर्म फलमर्त्यों के बाद भी उनका पीचा नहीं छोडते हैं हे अरजुन, मनुश्य मन, वानी और शरीर से जो भी अच्छा या बुरा काम करता है वह पांच तरहे से होता है करने वाले के दोरा, उसके शरीर के दोरा, उसकी ग्यानेंद्रियों के दोरा, उसकी करमेंद्रियों के दोरा, या फिर उसके पूजनिय देवताओं के दोरा ग्याता ग्यान और गेय ये तीन परकार की कर्म प्रेणना है कर्ता कारण और क्रिया ये तीन तरहे के कर्म संग्रेय है अरजुन ग्यान कर्ता और कर्म ये तीनों भी तीन तरहे के हैं जिस ग्यान में परमात्मा को अमर और अनंत माना जाता है वह ग्यान साथविक है जिस ग्यान में परमात्मा को अलग-अलग समयों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है वह राजस ग्यान है और जो ग्यान सात्विक ग्यान और राजस ग्यान के बाहर है वह तामस ग्यान है जो कर्म श्रद्दा रहित और फल की इच्छा के बिना किया जाता है वह सात्वी कर्म कहलाता है जो कर्म कुछ पाने के लिए किया जाता है वह राजस है और जो कर्म किसी का नुकसान करने के लिए किया जाता है वह तामस कर्म है इस प्रकार से सात्विक कर्म करने वाला सात्विक करता, राजसी कर्म करने वाला राजसी करता और तामसिक कर्म करने वाला तामसिक करता कहलाता है इस तरह बुद्धी और संकल्प भी तीन तीन तरह के होते हैं हे अर्जुन सात्विक कर्म, राजस कर्म और तामस कर्म करने वालों की बुद्धी और संकल्प ये भी क्रमश है सात्विक, राजस और तामस होते हैं हे अर्जुन सुख भी तीन तरह के होते हैं बिना किसी कर्म फल के परम ब्रह्म में ध्यान लगा कर मिलने वाला सुख सात्विक सुख होता है बल, बुध्धी, शक्ती, राज्य इत्यादी की प्राप्ती राजत सुख है नींद, आलस्य और वासना इत्यादी तामस सुख है इस पूरे ब्रह्मांड में इन तेनों परकार के अलावा और कुछ भी नहीं है ये अर्जुन, ब्रहामण, ख्षत्रिय, वैश और शुद्र इन चारों के कर्म इनके गुणों के आधार पर बाटें गए हैं अपनी मन और इंद्रियों को वश में रखना, सभी प्राणियों का भला करना, धर्म का पालन करना, बिना करता भाव के कर्म करना, परमात्मा में ध्यान लगाना, ये सब गुण जिसमें होते हैं उसको ब्रहामण कहना चाहिए बल, बुद्धी, दान, वीर्ता, शासन, ये सब क्षत्रिय के कर्म है, खेती, व्यापा, रित्यादी, वैश का काम है, तथा इन सब वर्णों की सेवा करना, शुद्र का कर्म है ये अरजुन, दूसरों के धर्म और कर्म से तो अच्छा है, बले ही कम गुणों वाला हो, लेकिन अपना ही कर्म और धर्म निभाएं, और ऐसा करना ही मौक्स के द्वार खोलता है, मानव कर्मों में कुछ ना कुछ कम्या तो रहती ही है, फिर भी उसको खुद का कर्म नहीं इच्छाओं का त्याग करके एकांत में ग्यान का ध्यान करने वाला, मन, वानी, शरीर को वस्में रखने वाला, लाबहानी, सजीव-निर्जीव, मित्र-शत्रू, इन सब को बराबर समझने वाला, घमंड, बल, मोहरहित और शांती सहीत भगवान से अनंत भक्ती प्रेम करन करने वाला, सदा के लिए मेरे पास आजाता है, इस तरह का ब्रह्मयोगी, ना तो को याशा करता है, ना ही स्वयम को या दूसरों को दोस देता है, और ना ही दुख और सुख में विचलित होता है, इस तरह का परमयोगी, सब कर्म करता हुआ भी, स्वयम को करता ना समझकर, मुझ परमात्मा को ही कर्म करने वाला समझता है हे अरजुन इस तरह से तू भी इन बातों को समझ कर अगर अपना धर्म और कर्म निभाएगा तो तू भी मुझ में परमपद पाएगा और अगर तू इस तरह बोलकर कि मैं युद्ध नहीं करूँगा मेरे ग्यान को नहीं मानेगा तो अपने धर्म, कर्म और परमार्थ से भटक जाएगा और नश्ट हो जाएगा हे अरजुन तेरे अंधर भी मैं ही हूँ इसलिए तु सब मोह छोड़ कर और इस माया से बाहर निकल कर अपना कर्म और धर्म युद्ध कर इसी से तु मुझ भगवान के धाम में उच्चा इस्थान प्राप्त करेगा अरजुन मैंने पूरे रहस्यमई और गोपनी ए ग्यान तुझे अच्छी तरह से बता दिये हैं फिर भी तु अब जो समझ कर करना चाहे वैसा करना लेकिन अरजुन तु मुझे बहुत ही प्रिय है इसलिए मेरा ही भक्त बन और मुझे ही सदा प्रणाम कर मैं प्रतिग्या करता हूँ कि ऐसा करने से तु मेरे ही पास आएगा फिर भी यदि तुझे ऐसा लग रहा है कि तु पाप करने जा रहा है तो जब तु मेरी ही शरण में आ जाएगा तो मैं तेरे पूरे पापो को माफ कर दूँगा इसलिए तु दुखे मत हो और अरजुन तु इस दिव्य ग्यान को उस व्यक्ती से मत कहना जो इसको सुनना नहीं चाता या भक्ती और कर्म नहीं करना चाता या परमात्मा में दोश निकालता हो परन्तु तु जिस भी मेरे भक्त को मेरा प्रिय समझ कर यह ज्यान कहेगा वह भक्त इस संसार में मेरा सबसे प्रिय भक्त होगा इस गीता ज्यान को समझना ही वास्त्विक ज्यान यग्या है और इस ज्यान यग्य से भी मार्गदर्शन किया है मैं ठीक उसी प्रकार से अपने कर्तव्य और धर्म का पालन करूंगा। ब्रामन होता है और इस भागवत गीता पर सभी मनोश्यों का बराबर हग है। आज की ये दुनिया कर्म भूमी है। कर्म और महनत का सिद्धान सब के लिए एक होता है। इसलिए आप सब लोग इस गीता ग्यान को बार बार सुनें। हर एज के पुरुष और महिलाओं को सुनाए। ताकि आप अपनी कर्म स्तल के अर्जुन बन कर अपने जीवन का लक्षे हासिल कर सको। जय श्री क्रिष्णा, जय हिंद वंदे मात्रम।